नमस्कार, मैं Chandrabhan Prajapati, lecturer mechanical engineering, government polytechnic Bargarh Chitrakoot, आप सभी का अपने इस ई लेक्चर जॉब साल जालसाजी अलर्ट में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। अब आप सोच रहे होंगे कि अभी तक मैं जो सब्जेक्ट्स थे उस पर वीडियो बना रहा था, तो फिर ये अचानक थोड़ा सा अलग हटकर लग रहा है, जॉब जालसाजी अलर्ट, इसकी क्या आवश्यकता आन पड़ी, आखिर ये क्यों वीडियो बनाना पड़ रहा है। तो मैं आपको इसमें आपको बात बताता हूँ जो कि अभी रिसेंट की है, अभी कल या परसों की बात है। मेरे एक स्टूडेंट ने, जो कि मैकेनिकल फाइनल ईयर में स्टूडेंट है, उसने मेरे व्हाट्सएप में एक जॉब लेटर भेजा, इंटरव्यू लेटर, जो कि टाटा कंपनी का था। टाटा बहुत ही जानी मानी कंपनी है देश की, आप लोग जानते होंगे। बहुत सारी टाटा की बहुत सारी कंपनियां हैं अलग अलग फील्ड में। तो उसने बताया कि सर मेरा इंटरव्यू है और मेरे इसमें मेल पर, या उसने बताया कि उसके मोबाइल में ये मैसेज आया है और ये पूरा पीडीएफ फॉर्मेट में था पूरा फाइल, तो सर इसमें देखिए क्या किया जाए, क्या करना है। तो जब मैंने उसको पीडीएफ को ओपन करके देखा तो उसमें बाकायदे टाटा का लोगो, टाटा कंपनी का पूरा नाम, सारा चीज़ विवरण उसमें लिखा हुआ था। और ये भी लिखा था कि इंटरव्यू चार पांच शहरों, देश के चार पांच बड़े बड़े शहरों का, जैसे उत्तर प्रदेश में नोएडा का लिखा था, मुंबई का लिखा था, इसी तरह से अलग अलग जगहों का चार पांच जगहों के वेन्यू दिए हुए थे इंटरव्यू के लिए, सारा चीज़ लिखे था। उसमें कुछ सैलरी वगैरह की भी बात थी कि सैलरी के लिए आपका शायद फोर्टी वन थाउजेंड या समथिंग ऐसा कुछ था, और उसमें काफ़ी सारी चीज़ें लिखी थी। जब पूरा जब मैंने पढ़ा तो नीचे एक बात पर मेरी नज़र गई, उसमें एक चीज़ लिखी थी कि आपको इंटरव्यू में आने के लिए, कंफर्म करने के लिए आपको छः हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये कुछ जमा करने हैं। तो ये आप फ़ोन पे से जमा कर सकते हैं, गूगल पे से, और डायरेक्ट बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, किसी भी मोड ऑफ पेमेंट से आप इसमें पेमेंट कर सकते हैं। तो ये चीज़ उसमें जब मैंने जैसे ही पढ़ी तो मेरा माथा ठनक गया। तो मैं तुरंत उस स्टूडेंट को रिप्लाई किया, बताया कि बेटा ये जो लेटर है आपका इंटरव्यू, ये फेक है। अच्छा, ये मैंने देखते ही कैसे बता दिया, इसलिए बता दिया क्योंकि इस तरह की घटना दो ढाई साल पहले एक और हो चुकी है। मेरा एक स्टूडेंट था, मैकेनिकल का पास आउट, तो वो किसी Job fair में गया था। उस Job fair में हुआ ये था कि वो किसी कंपनी में सेलेक्ट हुआ, हीरो कंपनी का उसने बताया था कि हीरो कंपनी का, उसको फिर इंटरव्यू होने के बाद उसको जॉब ऑफर भी मिला, कंपनी की तरफ से जॉब ऑफर आया कि हीरो कंपनी में आपका सिलेक्शन हो गया है। लेकिन कंपनी की एक पॉलिसी है, पॉलिसी ये है कि आपको ड्रेस के लिए और आपके शूज़ यानी जूतों के लिए पहले से पच्चीस सौ रुपये यानी दो हज़ार ड्रेस का और पाँच सौ रुपये जूतों का जमा करना पड़ेगा। ये कंपनी की पॉलिसी है और वो बाद में आपको रिफंड हो जाएगा। तो ऐसा करके उसने क्या किया, पैसा जमा कर दिया। वो पैसा जब जमा कर दिया तो उसको लगा कि चलो पच्चीस सौ रुपये की बात है, जमा कर देते हैं, सिलेक्शन तो हो ही हो ही गया है और उसके बाद ए, देखा जाएगा। पच्चीस सौ रुपये कंपनी, हीरो कंपनी मानी जानी मानी कंपनी है, पैसा तो रिफंड कर ही देगी।
तो वो जब पच्चीस सौ जमा कर दिए, काफ़ी दिनों तक फिर वो इधर उधर उसने जब कॉल करना शुरू किया, जब उसने फिर हीरो ऑथेंटिक सोर्स से जब हीरो कंपनी का का सर्च करके उसमें एचआर मैनेजर का नंबर निकाला, वहाँ बात किया तो उन्होंने बताया कि ऐसा तो कोई इंटरव्यू हमने कराया ही नहीं, आप लगता है किसी जालसाजी के शिकार हो गए हैं। तो वो लड़का बहुत परेशान हुआ, फिर उसने मेरे पास भी भेजा था, उस कंपनी का लेटर मैं उसको देखा था। तो बच्चों इसी वजह से इस समय काफ़ी पहले से और ये जालसाजी के जब जब जैसे फाइनल ईयर जब होता है, जैसे इस समय सिक्स सेमेस्टर चल रहा है बच्चों का, तो डिप्लोमा Engineering हो, पॉलिटेक्निक में जो छात्र डिप्लोमा कर रहे हैं या Engineering कॉलेज में जो बच्चे पढ़ रहे हैं, जब फाइनल ईयर में आ जाते हैं तो उनका जॉब के प्रति एक टेंशन बढ़ जाता है। उनको लगता है जॉब कहाँ करनी है, कंपनी हमारे लिए आएगी कि नहीं आएगी, Job fair में जाना पड़ेगा, सरकारी नौकरियों के लिए तैयारी करें। तो ये बड़ा क्रिटिकल टाइम उनके लिए होता है। कई बच्चे जो घर से समर्थ नहीं होते हैं तो वो अपना प्राइवेट कंपनियों के लिए ट्राई करते हैं कि कोई पैकेज मिल जाए, नौकरी उसमें लग जाए तो अपना हम जीवन यापन करते रहें। इस तरह से वो लोग, हर किसी का यही प्रयास होता है, हर स्टूडेंट अपना प्रयास करता है, नौकरी में जाना चाहते हैं, घर की स्थिति भी ठीक नहीं रहती है। इन्हीं सब का फ़ायदा उठा करके कुछ एंटी सोशल एलिमेंट्स जो जालसाज जिनको हम कह सकते हैं, फ्रॉड जिनका बिहेवियर होता है, वो इस तरीके की जालसाजी करते हैं। अच्छा, आपने और भी कई तरीके की Fraud alerts के बारे में सुना होगा। बैंकिंग में धोखाधड़ी हो गया किसी के साथ, एसएमएस भेज के कर दिया, पैसा निकल गया किसी के, ये तो चल ही रहा है ये। और इसके अलावा ये जो जॉब में चल रहा है, जो बच्चे जो जॉब के लिए लालायित होते हैं, जो जॉब करना चाहते हैं कंपनी में, उनको जो ठगा जा रहा है, उस पर आप लोगों की आँखें खोलना, आप लोगों को जागरूक करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अब आप लोग का भी फाइनल सेमेस्टर है, एक दो सेमेस्टर में एक दो महीने बाद आप लोगों का एग्ज़ाम अगर हो जाता है, ये लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद परीक्षा पास आप हो जाएंगे, तो आप लोग फिर मार्केट में उतर जाएंगे, वही जॉब के लिए फिर से वही मारा मारी शुरू हो जाएगी। तो ये बड़ा क्रिटिकल और महत्वपूर्ण पॉइंट था और पहले भी ये चीज़ मेरे संज्ञान में आ चुकी है। तो कल जब मेरे स्टूडेंट ने मुझे बताया कि सर ये ऐसा है, वो लेटर मुझे भेजा पीडीएफ में इंटरव्यू का, जब मैं उसमें देखा जब पैसे की बात, तभी मैं समझ गया कि ये फेक है। उसके बाद मैं गूगल में गया, उसमें मैं सर्च किया, टाटा की जो ऑर्गेनाइजेशन था उसका मैंने वेबसाइट को जब सर्च किया तो उसमें मैंने देखा कि उसमें ये डिस्क्लेमर लिखा हुआ था, मतलब चेतावनी लिखी थी कि आप ये हमारे यहाँ किसी भी तरह के इंटरव्यू सिलेक्शन के लिए, इंटरव्यू कॉल करने के लिए, इंटरव्यू में बुलाने के लिए या जॉब देने के लिए किसी से भी किसी भी तरह का एक रुपया भी या एक पैसा भी नहीं लिया जाता है। और अगर कोई आपसे ऐसा कर रहा है तो इसका मतलब है कि वो जालसाजी कर रहा है, फ्रॉड कर रहा है और इसमें किसी तरह का कंपनी का कोई रोल नहीं है। तो मैं उस स्टूडेंट को उसका स्क्रीनशॉट करके मैं उसके मोबाइल में भेजा और मैंने कहा देखो खुद कंफर्म कर लो, ये स्पष्ट लिखा हुआ है। कोई भी पैसा, वो तो छः हज़ार नौ सौ निन्यानवे सात हज़ार के लगभग रुपए मांग रहा था, तो वो वो तो बहुत ज़्यादा है। अगर कोई सौ रुपये भी आपसे माँगता है तो इसका मतलब है कि वो जालसाजी या फ्रॉड कर रहा है। तो ये इसी बारे में बात करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है और मैं ज़रूरी ये समझा हूँ कि कम से कम चूँकि फाइनल सेमेस्टर है सभी का तो ये सबको जागरूक होना चाहिए, सबको ये जानकारी होना चाहिए कि किस तरह से जॉब के नाम पर उनको जाल में फंसाकर उनके साथ पैसों की धोखाधड़ी या जालसाजी किया जाता है। तो इसी परिप्रेक्ष्य में मैंने ये वीडियो आज का बनाया है। तो वी आर हायरिंग मतलब हम रिक्रूटमेंट कर रहे हैं और वो लेटर भी मैं अभी दिखाऊंगा, मैंने इस पर आपके अभी ये स्लाइड आएगी आगे तो उसमें लेटर आप खुद देखिएगा कि किस तरह से सारी चीज़ें लिखी हैं। उसमें लिखा है कि चार सौ ग्यारह जो शॉर्ट लिस्ट हुए हैं बच्चे और उनमें चार सौ दो ही पोस्ट है। मतलब आप समझिए कि कितना नौ का उन्होंने सिर्फ नौ बच्चे का मतलब आप पैसा जमा कर दोगे तो आपका सिलेक्शन हो ही जाएगा, वो इस तरह से उसमें दिखाया गया है। तो यही चीज़ थोड़ा सा समझने की है, इसी बात पर चर्चा करने के लिए मैं ये वीडियो बनाने की आवश्यकता मैंने महसूस किया और मैं अभी आपके सामने हूँ। तो जो भी हो, जब भी आपको इंटरव्यू के लिए कोई कॉल करे, ईमेल पर आपके मैसेज आए, आपके मोबाइल पर मैसेज आए, आपसे जॉब इंटरव्यू के लिए कहा जाए, किसी भी रूप में, चाहे वो छोटी सी मनी, छोटे से छोटा अमाउंट सौ रुपये का हो, दो सौ का, पाँच सौ का, पच्चीस सौ का, पाँच हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार का, कुछ भी आपको लालच दिया जाए तो किसी को भी आपको पैसा ट्रांसफ़र नहीं करना है और उसकी पूरी जांच पड़ताल कर लेनी है। और एक बात आप माइंड में बैठा लीजिए कि यदि कोई भी व्यक्ति आपसे पैसा मांग रहा है तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं वो फेक इंटरव्यू के नाम पर या फेक जॉब इंटरव्यू के नाम पर या जालसाजी के नाम पर आपसे पैसा मांग रहा है। तो आजकल एक नई तरह की धोखाधड़ी या फ्रॉड चलन में है, जो जॉब के लिए प्रयासरत जो छात्र छात्राएं हैं उनको अपना शिकार बना रहे हैं। बहुत सारे छात्र छात्राएं इनके जाल में फंसकर धोखाधड़ी का शिकार भी हो रहे हैं। मैंने आपसे बताया कि मेरा ही एक स्टूडेंट दो साल पहले की बात है, इस जालसाजी का शिकार हो चुका था और पच्चीस सौ रुपये उसने जमा कर दिया था, ये सोच के कि पच्चीस सौ रुपये कौन सा बड़ा अमाउंट है। लेकिन बेटा आप सोचो, बच्चों आप सोचने की बात है कि वो एक लड़का पच्चीस सौ कर रहा है, इसे अगर सौ बच्चे या दो सौ बच्चे पूरे जमा कर देंगे तो उनके लिए कितना बड़ा अमाउंट होगा। इस तरह से वो अपना फल फूल रहे हैं, वही धोखाधड़ी जालसाजी में आगे बढ़ रहे हैं। ये देखिए, ये स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, ये देखिए लेफ्ट साइड में ये आपका टाटा का पूरा लोगो लगा हुआ है, कंपनी का पूरा एड्रेस लिखा है, सब चीज़ इसमें देखिए लिखी हुई है पूरा सिस्टमेटिक तरीके से। इसमें देखिए लिखा है इंटरव्यू वेन्यू, ये लिखा है नोएडा उत्तर प्रदेश में, फिर उसके बाद लिखा है मुंबई में, उसके बाद लिखा है चेन्नई तमिलनाडु में, उसके बाद झारखंड में, कर्नाटका में, बेगूसराय में, ये सब इसमें देखिए लिखा हुआ है, पूरा हर चीज़ लिखी हुई है, किस डेट को इंटरव्यू है। और इसके नेक्स्ट स्लाइड में ये देखिए, अब आप ये देखिए दिया हुआ है कि आप किसी भी ए, लिखा है ये हम क्यों जमा करा रहे हैं, due to COVID nineteen use mask gloves जो sanitizer given by the company free of cost आपको कह रहे हैं दिया जाएगा। और इसके लिए देखिए ये लिखा हुआ है आपका, ये पूरा देखिए एड्रेस दिया हुआ, इसमें लिखा है कि भीम U P I I M P S transfer, Google Pay, PhonePe, Paytm wallet, किसी से भी आप ये ट्रांसफ़र पैसा इनके डायरेक्ट अकाउंट में कर सकते हैं। इसमें अकाउंट का डिटेल नहीं दिया हुआ है, लिखा है कि बैंक अकाउंट की डिटेल के लिए आप एचआर मैनेजर को, डॉक्टर अभिनव पराशर को आप कॉल कर लीजिए, तो उसमें कॉल करके आपको बताएंगे। मतलब सीधा सीधा ये पूरा का पूरा स्पष्ट रूप से क्या केस है, फ्रॉड का केस है। तो इसमें कितने रुपए मांग रहे हैं आपका, ये देखिए लिखा हुआ है amount rupees six thousand nine hundred ninety nine rupees only, छः हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया विथ जी एस टी। तो ये है आपको करना है बाईस पाँच दो हज़ार इक्कीस के पहले दो बजे तक यदि आप कर देंगे in favour of Tata group of a company limited only, तभी आप जो हो तो इंटरव्यू के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। और इसमें पूरा प्रोसेस में लिखा है कि जब आप इंटरव्यू देने के लिए आएंगे तो वहाँ पर आप रसीद जब दिखाएंगे पेमेंट की तो पैसा आपको वहीं पर अकाउंट सेक्शन के द्वारा रिफंड कर दिया जाएगा। और इसमें लिखा है कि ये इसलिए पैसा आपसे जमा कराया जा रहा है ताकि जो फर्जी लोग अप्लाई कर देते हैं इंटरव्यू के लिए उनको इससे हटाया जा सके, जो ऑथेंटिक हो। मतलब पूरा का पूरा प्रयास, हर चीज़ देखिए ऑथेंटिक लग रही है। क्यू आर कोड दिया है, मोहर लगी है टाटा की, टाटा का लोगो ये देखिए बैकग्राउंड में बना है, एचआर मैनेजर का नंबर, नाम लिखा है। कहीं से भी कोई जो बेचारा सीधा साधा स्टूडेंट हो पॉलिटेक्निक का या Engineering कॉलेज का, तो वो जाल में फंस जाए कि अरे बाप रे चालीस हज़ार से ऊपर की वेतन की नौकरी मिल रही है, सात छः सात हज़ार में हमारा क्या जाता है, दे देंगे तो लाइफ बन जाएगी। तो वैसे अगर किसी स्टूडेंट कहें कि बेटा मत जमा करो तो जीवन भर उसके स्टूडेंट के मन में मलाल रहेगा कि बताओ छः सात हज़ार रुपये हम दे देते, रिफंड भी हो जाता, तो आज हम चालीस हज़ार की पैंतालीस हज़ार रुपये की नौकरी कर रहे होते। तो ये बेटा नौकरी तो आपको मिलनी नहीं क्योंकि ये तो फर्जी है, और ये पैसा जैसे ही आप ट्रांसफ़र करोगे कोई ना वेन्यू में मिलेगा, ना इंटरव्यू के लिए कोई उपलब्ध होगा, ना आपका पैसा वापस होना है। तो ये पूरा फिर उसके बाद देखिए मैंने गूगल में जब सर्च किया तो ये देखिए टाटा डॉट कॉम, ये करियर्स में ये पूरा जैसे ही आप वेबसाइट खोलेंगे टाटा कंपनी की, देखिए डिस्क्लेमर दिया है, fake jobs disclaimer and notification. ये स्क्रीनशॉट करके मैंने आपकी स्क्रीन पर ये दिख रहा है, लगाया हुआ है। We do not charge accept any amount और security deposit from job seekers, यानी जॉब सीकर से जो जॉब ढूंढने वाले हैं उनसे हम ना तो किसी तरह का अमाउंट जमा कराते हैं और ना सिक्योरिटी डिपॉजिट लेते हैं ड्यूरिंग द सिलेक्शन प्रोसेस और while inviting candidates for an interview, ना तो सिलेक्शन प्रोसेस के दौरान और ना ही कैंडिडेट को, किसी उम्मीदवार को इंटरव्यू के लिए इनवाइट करने पर यानी बुलाए जाने पर। और ये रीड डिस्क्लेमर करेंगे तो और पूरा डिटेल में आपको ये चीज़ दिखा देगा, आपके पास आ जाएगा। तो बच्चों ये आप देख रहे हैं किस तरह का जॉब जालसाजी, फ्रॉड जॉब देने के नाम पर, जॉब के नाम पर आपको, आपके साथ किया जा रहा है। आप ही के कई साथ के बच्चे नहीं जानकारी हो पाती या सोचते हैं छोटा बहुत अमाउंट है तो ट्रांसफ़र कर देते हैं और जालसाजी का शिकार हो जाते हैं। नौकरी तो मिलती नहीं, जो पैसा होता है वो भी चला जाता है। इसीलिए प्यारे बच्चों, मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाया हूँ, आप लोगों को जागरूक और सचेत करने के लिए कि बेटा आप नौकरी के लिए सब जगह इंटरव्यू दीजिए, अप्लाई कीजिए, कोई दिक्कत नहीं, आपको कहीं ना कहीं नौकरी ज़रूर मिलेगी, अच्छी नौकरी मिलेगी, मेरी आपको शुभकामनाएँ हैं। लेकिन किसी भी तरह की कि आप एक डिप्लोमा इंजीनियर हैं और बहुत भावी अच्छे जो हैं उदीयमान आप इंजीनियर बनने वाले हैं, तो थोड़ा सा अपना इसमें माइंड ज़रूर रखिए, दूसरों को भी सचेत और जागरूक करिए ताकि इस तरीके की जालसाजी से वो लोग बच सकें, हम लोग बच सकें। इसी तरीके की चीज़ें आपको ज़रूर ध्यान रखना है। आगे भी मैं आपके संपर्क में रहूँगा, कोई इस तरीके का टॉपिक जो हमारे आसपास बच्चों से संबंधित कोई आएगा तो मैं उस पर भी वीडियो बनाकर आप लोगों को जागरूक करने की, आप लोगों को सचेत करने की कोशिश करूँगा और मेरा आपसे इसी तरह से संपर्क बना रहेगा। आज के लिए इतना काफ़ी है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लास्ट में फिर से एक बार अपनी बात को दोहराऊँगा, वही बात कि कोई भी इंटरव्यू के नाम पर या आपको जॉब देने के नाम पर या सिक्योरिटी मनी के नाम पर कितना भी छोटा अमाउंट यदि आपसे मांगने लगे तो आप समझ जाइए कि ये पूरा का पूरा जो जॉब ये बनाया गया है ये पूरा सब फर्जी है और पूरा ये धोखाधड़ी और जालसाजी हमारे साथ की जा रही है जॉब के नाम पर। किसी को भी पैसा आप किसी भी रूप में मत दीजिए, चाहे आप किसी कॉलेज में गए हों, Job fair में वहाँ कंपनी आई हो तो आप सोच रही है तो Job fair में कंपनी आई थी तो फ्रॉड कैसे हो सकती है, ऐसा नहीं है। कई सारे private ITI, private polytechnic, private engineering college, ऐसे तमाम संस्थान होते हैं जहाँ Job fair में कंपनियाँ इतने सारे बुला लेते हैं वो अपना दिखाने के लिए कि देखो हमने पचास कंपनियों का Job कर, फेयर कराया। अब वो हर चीज़ का पड़ताल थोड़ी ना करते हैं कि ये सही कंपनी है कि फर्जी है कि क्या है। उनका नाम होता है कि देखो हमने बीस कंपनियाँ बुलाई, पचास कंपनियाँ बुलाई, हमारे हमने इतने बच्चों का सिलेक्शन कराया, दिखाते हैं, पेपर में निकलवा देते हैं और वो कंपनियाँ फिर धोखाधड़ी फ्रॉड करती हैं। तो ये बिल्कुल मत सोचिए बेटा कि आप लोगों का वहाँ पे गए थे तो Job fair के थ्रू हुआ है, गलत नहीं आपका हो सकता। और ये तो इस तरीके की चीज़ें आप मत सोचिए, उसकी जांच पड़ताल करिए अच्छे से, देखिए कोई पैसा मांग रहा है, पैसा आप मत दीजिए, पक्का वो धोखाधड़ी और जालसाजी का केस होगा। कोशिश करिए कि गवर्नमेंट जो Engineering कॉलेज हैं, गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक हैं, गवर्नमेंट आईटीआई हैं, वहाँ पर अगर कंपनी बुलाई जा रही है तो वहाँ चांसेस हैं कि उनमें फेक नहीं होंगे, क्योंकि उसमें सरकारी में जो फेक कंपनियाँ होती हैं या फेक जो जालसाज लोग होते हैं तो वो सरकारी व्यवस्थाओं में जाने से बचते हैं।
वो नहीं चाहते कि किसी तरह से फंस जाएँ जॉब उसमें, अगर सरकारी में जाएँगे, मिलेंगे, बात करेंगे तो हो सकता है उनको खिलाफ कोई कार्रवाई, एक्शन, लीगल एक्शन करवा दिया जाए, हो जाए। तो प्राइवेट को ज़्यादा टारगेट करते हैं। कोई प्राइवेट इंस्टीट्यूट हो, वहाँ पर बच्चों को टारगेट बनाते हैं। Job fair में अपना कैंप लगा लेते हैं, वहाँ पर अपना एक काउंटर ओपन कर लेते हैं, बच्चों को बुलाते हैं, सिलेक्शन कराते हैं, फिर पैसा मांगने लगते हैं। तो ये प्रोसेस वो लोग करते हैं। तो बच्चों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस मामले में ज़रूर जागरूक हुए होंगे। तो आज के लिए thank you very much. Next time फिर आपसे हम, मैं मिलता हूँ और इसी तरह के नए टॉपिक के साथ। Thank you very much.